हाय बच्चों, कैसे हैं आप लोग? Welcome to paper hacker YouTube channel. उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे ही होंगे। अब हम पढ़ने जा रहे हैं BA part one semester two का Education, शिक्षा, short type answer question. BA part one semester two का शिक्षा, शिक्षा, BA part one semester two का शिक्षा, short type answer, short type answer question. ठीक है, शॉर्ट टाइप आंसर क्वेश्चन में प्रश्न नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है, देखिए यहाँ प्रश्न नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है, वैदिक काल में शिक्षा का अर्थ एवं उपयोगिता। वैदिक काल में जो है शिक्षा का अर्थ क्या था और उसको उपयोगिता क्या थी, अर्थ क्या था और उसकी उपयोगिता क्या थी, उसकी उपयोगिता क्या थी। अर्थ और उपयोगिता, ये दोनों हम लोग को विशेष रूप से ध्यान देके इसके बारे में पढ़ना है। उत्तर स्टार्ट हो जाता है, उत्तर देखिए यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। वैदिक काल में शिक्षा को विद्या, ज्ञान, प्रबोध तथा विनय आदि शब्दों से प्रयुक्त किया गया था। किससे किससे? विद्या, ज्ञान, प्रबोध आदि विषयों से जो है इसका शब्दों से प्रयुक्त किया गया। शिक्षा को प्रकाश स्रोत एवं अशिक्षित व्यक्तियों को विद्याविहीन पशु कहा गया है। इलिटरेट पर्सन को जो है एनिमल की संज्ञा दी गई है। शिक्षा विहीन, अनपढ़, कंवार जो होते हैं उनको जो है इलिटरेट पर्सन को, अशिक्षित व्यक्ति को जो है विद्याविहीन पशु की संज्ञा दी गई है। ओके बच्चों, विद्याविहीन पशु की संज्ञा दी गई है। शिक्षा को जो है तीसरा नेत्र बोला गया है। शिक्षा को जो है ज्ञान चक्षु अर्थात तीसरा नेत्र कहा गया है। शिक्षा को ज्ञान चक्षु अर्थात तीसरा नेत्र बोला गया है। शिक्षा को दिव्य ज्योति कहा गया है। शिक्षा को जो है दिव्य ज्योति भी बोला गया है, जिससे व्यक्ति का सर्वांगीण विकास होता है। जिससे क्या होता है, व्यक्ति का सर्वांगीण पूरी होल माइंड का जो है डेवलपिंग होता है। वो व्यक्ति उत्तम जीवन व्यतीत करने तथा मोक्ष प्राप्त करने में समर्थ होता है। व्यक्ति उत्तम जीवन जीने, अच्छा जीवन जीने की, लाइफ अच्छी जीने के लिए तथा सर्वांगीण विकास के लिए जो है क्या होता है, समर्थ होता है। अल्तेकर के सुंदर शब्दों में क्या बोला गया है, शिक्षा प्रकाश का वह स्रोत है जो जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में हमारा सच्चा पथ प्रदर्शन करता है। शिक्षा जीवन का वह स्रोत है जो हमारे जीवन में पथ प्रदर्शक, मार्गदर्शन, रास्ते के रूप में जो है इसका उपयोग किया जाता है। पथ प्रदर्शक, पथ प्रदर्शक।
पथ प्रदर्शक के रूप में इसका उपयोग किया गया है। ठीक है, वैदिक कालीन शिक्षा के उद्देश्य या आदर्श वैदिक काल में शिक्षा को धर्म के मार्ग पर चलकर मोक्ष प्राप्त करने का साधन माना गया है। वैदिक काल में शिक्षा को क्या माना गया है? धर्म के मार्ग पर चलकर मोक्ष प्राप्त करने का साधन माना गया। अतः कहा जाता है कि अपने प्राचीन काल से ही, प्राचीन काल से ही, बहुत पीछे काल से ही शिक्षा केवल ज्ञान प्राप्ति नहीं थी, शिक्षा धर्म का एक अंग थी। शिक्षा क्या थी? धर्म का एक अंग माना गया है। इसी तथ्य के आधार पर, इसी तथ्य के आधार पर, बेसिकली के आधार पर वैदिक कालीन शिक्षा के उद्देश्य आध्यात्मिक दृष्टिकोण को ध्यान में रखकर निर्धारित किए गए हैं। आध्यात्मिक दृष्टिकोण को ध्यान में रखकर निर्धारित किए गए हैं। ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले बोले हैं। क्या बोले हैं गोपाल कृष्ण गोखले बच्चों? देखिए यहाँ गोपाल कृष्ण गोखले ने बोला है, लिखा है और बोला है कि वैदिक काल की शिक्षा का तात्पर्य छात्रों में ज्ञान की ज्योति जगाना तथा चरित्र बल की स्थापना था। ज्ञान की ज्योति जगाना तथा चरित्र बल की स्थापना करना था। चरित्र बल की स्थापना करना था, चरित्र बल की स्थापना करना था। वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। Thanks for watching, thanks Bareilly. Next video में अगला क्वेश्चन बताएंगे हम लोग, second question. Okay, thank you बच्चों। <clears throat>